नमस्कार दोस्तों, मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज हम बनाने जा रहे हैं macaroni. Macaroni बनाने के लिए हमें चाहिए macaroni, दो बारीक कटे हुए टमाटर, तीन चार चम्मच सॉस, स्वाद अनुसार नमक, आधा चम्मच गरम मसाला, दो बारीक कटे हुए शिमला मिर्च, एक बारीक कटा हुआ प्याज, एक बारीक कटा हुआ गाजर, दो तीन बारीक कटे हुए हरी मिर्च, एक बारीक कटे हुए फली, दो तीन बारीक कटे हुए लहसुन, तीन चार चम्मच तेल चाहिए, एक चौथाई चम्मच गोल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी चम्मच लाल मिर्च पाउडर, आधी चम्मच जीरा पाउडर, आधी चम्मच धनिया पाउडर। चलते फ्रेंड्स, हम सबसे पहले macaroni को उबाल लेते हैं। हमने यहाँ एक लीटर पानी लिया, इसमें दो चम्मच हमने तेल ऐड कर दिया ताकि macaroni हमारा अच्छे से बॉयल हो सके और आपस में चिपके ना, इसलिए हमने तेल ऐड कर दिया दो चम्मच। चलिए फ्रेंड्स, पानी उबल रहा है, हम इसमें macaroni ऐड कर देंगे। इसे पाँच से छः मिनट तक उबालेंगे लो फ्लेम पे। आपको बीच बीच में macaroni को चलाते रहना ताकि आपस में चिपके ना, अच्छे से बॉयल हो सके। चलिए फ्रेंड्स, macaroni को हम फिर एक बार चला कर देख लेते हैं ताकि macaroni हमारा अच्छे से पक रहा है कि नहीं पक रहा है। macaroni पका है पर उतना नहीं पका है, थोड़ा सा और पकाना है हमें इसे। चलिए फ्रेंड्स, फिर हम चला कर देख लेते हैं macaroni को, या हम दबा के देखेंगे macaroni को, आराम से वो दब रहा है कि नहीं दब रहा है, तो समझ में आ जाएगा हाँ macaroni पक गया है। हाँ, और macaroni अच्छे से बॉयल हो गया। हम यहाँ गैस ऑफ कर देंगे और macaroni को पानी से अलग कर लेंगे। ये देखिए, macaroni को आपको ऐसे ही अलग करना है, पानी को अलग करना है, macaroni को अलग करना है। macaroni अपना अच्छे से बॉयल हो चुका है। मैंने यहाँ गैस ऑन कर लिया है। तीन चार चम्मच हमने तेल लिया है। यहाँ हमने पाँच से छः चम्मच तेल लिया है।
तेल हमारा गर्म हो रहा है। इसमें सबसे पहले हम बारीक लहसुन ऐड कर देंगे। पाँच से सात मिनट इसे हम भूनेंगे ताकि इसका कच्चापन दूर हो जाए। हम इसमें प्या, प्याज ऐड कर देंगे और पाँच सेकेंड ही भूनेंगे इसे, इसका कच्चापन दूर हो जाए, फिर हम बाकी सब्जी ऐड कर देंगे। इसे हम मिक्स कर लेंगे अच्छे से। पाँच से सात सेकेंड हो गए हैं। ये हमने बारीक कटा हुआ हरी मिर्च ले लिया है। ये बारीक कटा हुआ फली जो हमने लिया था उसे ऐड कर देंगे इसमें। ये शिमला मिर्च जो बारीक कटा हुआ लिया था और एक बारीक कटा हुआ गाजर इसे हम ऐड कर दिया। इसे मिक्स करेंगे। फ्रेंड्स, इसे हमें एक मिनट ही भूनना है। एक मिनट तक वो चलाते हुए भूनना है। चलिए फ्रेंड्स, सब्जी हमारी आधी पक गई है। अब हम इसमें ऐड कर देंगे बारीक कटा हुआ ये दो टमाटर। इसमें हम मसाले भी ऐड कर देंगे। ये, ये लाल मिर्च पाउडर, ये हल्दी पाउडर, एक चौथाई चम्मच गोल मिर्च पाउडर, ये जीरा पाउडर आधी चम्मच, ये धनिया पाउडर आधी चम्मच हमने ऐड कर दिया। इसमें हम थोड़ा सा नमक ऐड करेंगे ताकि ये मसाले जो है अच्छे से पक सके और टमाटर अच्छे से गल जाए। इसे हम एक से डेढ़ मिनट भूनेंगे लो फ्लेम पे। एक से डेढ़ मिनट हो चुके हैं। हमारी सब्ज़ी अच्छे से पक गई है, मसाले भी अच्छे से भुन चुके हैं। अब हम इसमें ऐड करेंगे macaroni. Macaroni हमने ऐड कर दिया। इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। अच्छे से आपको मिक्स करने हैं सब्जी और सब्जियों में पूरा अच्छे से मैकरोनी मिल जाए, मिक्स हो जाए मसाला में अच्छे से। अब हम इसमें ये जो गरम मसाला लिया था आधी चम्मच उस, उसे ऐड कर देंगे और मिक्स कर देंगे अच्छे से। फ्रेंड्स, हम अब हम इसमें ऐड करने जा रहे हैं नमक। नमक हमने पहले भी ऐड किया था इसमें टमाटर को पक, पकाने के लिए, तो आपको इसको उसके अकॉर्डिंग ही नमक ऐड करना है। इसे एक मिनट हम भूनेंगे अच्छे से पास्ते को, जो अच्छे से पास्ते में मसाले और सब्जियां मिक्स हो जाए अच्छे से।
चलिए फ्रेंड्स, एक मिनट लगभग हो गया है, हमारा पास्ता अच्छे से पक गया है मसालों के साथ। ये देखिए, अब हम यहाँ गैस ऑफ कर देंगे। हमने यहाँ गैस ऑफ कर दिया। अब हम इसमें ऐड करेंगे ये सॉस। हमने यहाँ तीन चार चम्मच ही सॉस लिया। आपको सॉस पसंद है तो आप सॉस की मात्रा बढ़ा सकते हैं। देखिए फ्रेंड्स, हमारा मैकरोनी तैयार हो गया है। चलते हैं सर्व करने के प्रोसेस में। कितना tasty दिख रहा है, बनाइए खाइए। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाइक करें, शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें।